सो एक बार फिर से स्वागत करते हैं हमारे YouTube channel meet villagers में। और आज हम डिस्कस करेंगे MS Excel के इंसर्ट टैब के बारे में। और इस टैब में हम एक एक ऑप्शन के बारे में समझेंगे और सीखेंगे कैसे इंसर्ट टैब रन करता है इस प्रोग्राम में। तो पहला देखिए, जो पहला सेक्शन होता है उसमें जो पहला ऑप्शन होता है वो पीओ टेबल का होता है। और पीओ टेबल बता दूं तो पीओ टेबल क्या करता है, डेटा को सॉर्ट करने के काम आता है। तो इसके बारे में हम एक लॉन्ग वीडियो बनाएंगे ताकि एडवांस लेवल में आपका वर्क करे, ठीक है। तो इस पर हम वीडियो अलग से डाल देंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो दूसरे ऑप्शन की अगर हम चलेंगे तो दूसरा ऑप्शन हमारा क्या है, दूसरा ऑप्शन देख सकते हैं हमारा टेबल है। तो टेबल क्या होता है, कैसे काम करता है, तो टेबल के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, हम सीट पे कुछ सेल रेंज टाइप का कुछ सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद जैसे ही टेबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ओके कर लेंगे। तो देखिए क्या हो गया, एक पूरा सीट तैयार हो गया हमारा, ये टेबल तैयार हो गया है। इस टेबल में हम एक चीज़ आपको बता दें, जो भी इंसर्ट करेंगे उसका एक टूल आता है। देख लीजिए ऊपर आ गया टेबल टूल। तो अगर हमको जैसे हेडिंग गैप करना हो तो हेडिंग टिक करेंगे, देखिए इसका हेडिंग गैप हो गया। अगर फिर से उसमें टेक बॉक्स लगाते हैं आ जाएगा। इसी तरह क्या कहते हैं, फर्स्ट कॉलम में भी, लास्ट कॉलम में भी, टोटल रोज करना हो तो टोटल रोज, ठीक है। तो यहाँ पे हम कुछ भी कर सकते हैं। देखिए हम जो भी कर रहे हैं ये क्या हो रहा है, ऑटोमेटिक यहाँ पे सारा चीज़ हो रहा है। और इधर बगल में देखिए तो टेबल्स के बहुत सारे डिज़ाइन हैं। तो मुझे ये वाला डिज़ाइन थोड़ा पसंद है तो मैं ये वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो ऐसे ही आप कोई भी डिज़ाइन इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। और जो ऊपर कॉलम 1 कॉलम 2 लिखा आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। तो यहाँ हमने जस्ट इसको हटा के यहाँ आप कर दिया, देखिए सीरियल नंबर, फिर उसके बाद नेम, उसके बाद फादर नेम। तो ऐसा आप करके कोई भी चीज़ धीरे धीरे आप टाइप कर सकते हैं, एक लिस्ट बना सकते हैं जैसा आपको ज़रूरत हो, ठीक है। तो आप इसको आराम से सेलेक्ट भी कर सकते हैं। इसमें देखिए फिल्टर ऑप्शन भी है जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। सो चलिए नेक्स्ट ऑप्शन की ओर चलते हैं। तो जो पिक्चर है, पिक्चर तो आप जानते हैं, कोई भी पिक्चर ला सकते हैं। क्लिप आर्ट के बारे में बताएंगे तो जैसे हम क्लिप आर्ट क्लिक करते हैं तो यहाँ पर अगर हम कुछ भी टाइप करें, जैसे हमने कार लिखा तो इंटर करेंगे, देखिए कार आ गया। तो कार में हम कोई भी चीज़ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो वो क्या होगा, हमारे पेज पे आ जाएगा। ये देखिए इसको हम बड़ा भी कर सकते हैं, छोटा भी कर सकते हैं, जैसा चाहे वैसे हम इसको क्या कर सकते हैं, एडजस्ट करके लगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे चेंज करना हो तो हम यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। जैसे हमने मेन लिख दिया, ओके करेंगे, देखिए ये बेंच जो भी है ये भी आ गया है। हम इसको भी क्या करते हैं, पेज में ला सकते हैं। तो जो भी आपको चाहिए वो सिंपली क्लिक करेंगे तो वो ऑटोमेटिक क्या होगा, वो पेज पे आपके इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए सबको एक बार रिमूव करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन में चलते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन क्या है आपका, शेप है। तो शेप पे देखो यहाँ पे कोई भी शेप अगर आपको चाहिए, ठीक है, इस सीट में वर्कशीट में, तो आप कोई भी शेप इंसर्ट कर सकते हैं। तो पहला जो शेप है, मान लो हमको ये चाहिए, ये बनाना है, तो हमने थोड़ा सा एक शेप लिया, थोड़ा सा एक डिज़ाइन करते हैं, देखता हूँ मैं बना पाता हूँ कि नहीं, ठीक है। इसके बाद हम ऐसे शेप को क्या कर सकते हैं, एक शेप देके यहाँ पे देखिए जो भी चीज़ इंसर्ट करते हैं उसका क्या होता है, टूल आता है। तो ड्राइंग टूल आ चुका है। यहाँ पर हम देखिए इसको क्या करें, 3D में थोड़ा सा डिज़ाइन कर रहे हैं, कलर वगैरह दे रहे हैं, तो अब बढ़िया लग रहा है यार।
ये बढ़िया, ठीक है। थोड़ा सा इसको बड़ा करते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा देखते हैं कि क्या कहते हैं कि ये जो है इसका हम यहाँ पे कलर चेंज कर सकते हैं, हमको जो भी कलर में चाहिए। जैसे हमने रेड कर दिया तो रेड हो गया, ठीक है। इसका आउटलाइन कलर भी चेंज करना होगा तो जैसे आउटलाइन कलर येलो, फिर हमने क्या किया ब्लैक करना हो तो हमने ब्लैक कर दिया, ठीक है। तो देखिए ब्लैक दिखने लगा आपको, ठीक है। तो आउटलाइन कलर भी चेंज कर सकते हो वो भी, तो जो आपको चाहिए वो चेंज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं और भी बहुत सारा चीज़ है जो आपको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आगे चलेंगे, स्मार्ट आर्ट के बारे में बताएंगे आपको। स्मार्ट जो है ये क्या करता है कि आप कोई भी चीज़ जो आप बनाएंगे, ठीक है, देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं जो कम्युनिकेशन को क्या करती हैं, बताती हैं। ये एक वे है, ठीक है, जिसको आप डायग्राम के जरिए कम्युनिकेशन को बता सकते हैं। जैसे हमने ऊपर लिख दिया कंप्यूटर, ठीक है, और यहाँ पे लिख देते हैं सॉफ्टवेयर, ठीक है, और बगल वाले में लिख देते हैं क्या, हार्डवेयर। तो ये क्या बता रहा है कि कंप्यूटर क्या होता है कि मोस्टली इन तीनों चीज़ों से ये जुड़ के ही बना होता है, ठीक है। कंप्यूटर का जो काम है सॉफ्टवेयर हार्डवेयर से ही रिलेटेड करता है, ठीक है। नहीं तो कंप्यूटर बन ही नहीं सकता, ना कंप्यूटर चल सकता है। इनमें से कोई भी एक चीज़ मिस होगा तो वो नहीं चलेगा, ठीक है। यहाँ भी देखिए इसका भी टूल आ गया और इसमें भी बहुत सारे डिज़ाइन है जो क्या कर रहे हैं, चेंज कर सकते हैं बिल्कुल। यहाँ पर उससे कलर को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। 3D करना हो, 4D करना हो, सॉरी 4D तो नहीं है, 3D ही है इसमें, तो आप कुछ भी करेंगे यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। बगल में देखिए और भी सारे ऑप्शन हैं जो आपको पसंद हो यहाँ पे उस पर क्लिक कर लीजिए, ठीक है। और देखिए यहाँ पे बगल में हम कोई भी करते हैं, देखिए 3D type का हो जा रहा है ये, ठीक है। तो आप इसका अच्छे से यूज कर सकते हैं। मेरा कहने का मतलब यही है कि आप इसको यूज़ करिए। तो चलिए नेक्स्ट ऑप्शन पे चलते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन क्या है आपका, यहाँ पे देखिए इन सब चीज़ को दूसरा ऑप्शन पे यहाँ पे चलते हैं तो यहाँ पे देखेंगे हम आपका आ जाता है अब चार्ट, ठीक है। चार्ट में क्या है कि भाई चार्ट का यूज हम कहाँ कैसे करते हैं, तो इसका भी एक एडवांस लेवल है, लेकिन हम थोड़ा सा यहाँ बेसिक बता देते हैं, बाद में इसको हम एडवांस लेवल में डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो यहाँ पे कुछ थोड़ा सा एक सीट बना लेते हैं, जैसे इंडिया हो गया, यूएसए हो गया, यूके हो गया, ठीक है। यहाँ पे अगर हम देखना चाहें तो यहाँ पे अगर लिटरेसी की बात की जाए तो कितने परसेंट लोग पढ़े लिखे हैं, तो यहाँ मान लेते हैं 90%, ठीक है, या कुछ भी हो जो भी हो आप अपना टाइप कर लीजिएगा। तो हमने यहाँ पे एक एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे कुछ परसेंट लिख लिया है 90, ठीक है। और यहाँ पे कुछ लिख लेते हैं एक ऐसा छोटा सा परसेंट, ठीक है। उसके बाद हम लिख लेते हैं यहाँ यूके में भी। तो यहाँ पे हमने देखिए तीन कंट्रीज़ को लिया है, तीनों कंट्रीज़ में एक अलग अलग लिटरेसी का क्या किया हमने, वो दे दिया परसेंटेज। तो इसको हमने पूरा सेलेक्ट किया और उसके बाद जैसे ही हम जाते हैं चार्ट पे, पहले कॉलम वाइज चार्ट पे क्लिक करेंगे तो देखिए कॉलम वाइज चार्ट आपका आ गया है। इंडिया का सबसे ज़्यादा, इसलिए उसका ग्राफ सबसे हाई है, ठीक है। यूएसए का उसके बाद यूके का। तो अगर किसी का ग्राफ नीचे कम करना हो तो हम क्या करेंगे, चेंज कर देंगे। जैसे हमने क्या किया, यूएसए का चेंज करना होगा तो हम यूएसए चेंज कर देंगे, तो क्या होगा, उसका ग्राफ क्या होगा, एकदम नीचे आ जाएगा। देखिए हमने यूएसए को थोड़ा सा चेंज किया, जैसे इंटर किया, देखो यूएसए का क्या होगा, ग्राफ नीचे आ गया। तो आप समझ सकते हैं कि ये कैसे ग्राफ काम करता है। तो ऐसे आप बड़ी से बड़ी डेटा शीट को भी एक ग्राफ में कन्वर्ट कर सकते हैं और जो भी करेंगे उसका एक टूल आ जाता है, हम पहले ही बताए थे, टूल में देखिए हम इसको कलर को चेंज कर सकते हैं, 3D कर सकते हैं, इसको चेंज कर सकते हैं, जैसा आपको चाहिए वैसा। इसमें बहुत सारे ऑप्शन हैं, जो आपको चाहिए वो आप क्लिक करके A to Z check कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए हमने कुछ भी किया तो यहाँ पे और भी सारे चार्ट डिज़ाइन हैं। यहाँ पे हमको अगर चार्ट चेंज करना हुआ तो चार्ट चेंज कर सकते हैं। उसके बाद ओके किया, देखिए ये क्या हो गया, आपका बार में आ गया, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे चार्ट हैं जो आप यहाँ पर अच्छे से यूज कर सकते हैं। तो एक सर्कल भी है जिसे आप सर्कल के थ्रू आप समझ सकते हैं। तो चलिए आगे आपको बताएंगे हम। आगे जो ऑप्शन है आपका देख सकते हैं, आगे ऑप्शन हाइपरलिंक है। तो पहले मैं क्या करता हूँ, इन सबको थोड़ा सा हटाता हूँ, ठीक है, और थोड़ा सा हाइपरलिंक इसको थोड़ा सा हटा के हाइपरलिंक के बारे में बताता हूँ कि हाइपरलिंक कैसे यूज़ होता है। तो चलिए हाइपरलिंक के बारे में बताएंगे। यहाँ पे मैंने अपना चैनल नाम टाइप कर दिया Meet Villagers, ठीक है। उसके बाद क्या किया हमने, यहाँ पे जस्ट क्लिक किया और यहाँ पे हाइपरलिंक क्लिक किया। तो हाइपरलिंक क्या करता है कि किसी दूसरे मतलब कोई भी फाइल आप इस लिंक एक लिंक के थ्रू अटैच कर सकते हैं। तो हमने देखो सिंपल सा एक फाइल क्लिक किया, ये आलोक पांडे के नाम के फाइल को पहले सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। ये हमने क्या किया, इसको सेलेक्ट किया, ओके किया, ठीक है। तो देखिए ये Meet Villagers क्या हो, एक ब्लू कलर का लिंक बन गया है, ठीक है। देखो यहाँ पे MS Word में क्या काम करता था, कंट्रोल साथ इंटर करना पड़ता था, कंट्रोल साथ क्लिक करना पड़ता था, और यहाँ पे क्या सिंपल ऐसे क्लिक करेंगे तो क्या होगा, हाइपरलिंक रन करेगा। तो देखिए हम यहाँ कोई कंट्रोल नहीं करेंगे, हमने सिर्फ क्लिक किया और यस कर दिया। देखिए आलोक पांडे की फाइल ओपन हो रही है, ये देखिए ओपन हो गई, ऊपर लिख के आ रहा है आलोक पांडे, ठीक है। हमने इसको क्या किया, इसको हमने क्लोज कर दिया, ठीक है। तो आप ऐसा ही हाइपरलिंक आप यूज़ कर सकते हैं, और हाइपरलिंक कोई हार्ड चीज़ है नहीं, इसका यूज़ बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं। आप कोई भी अपना गूगल पेज लगा सकते हैं या कोई अपना चैनल का कोई वो लगा सकते हैं। जो भी आप यहाँ QR, जो भी आप यहाँ पे लिंक लगाएंगे वो ओपन होगा, ठीक है। अगला जो ऑप्शन है आपका है टेक्स्ट। तो टेक्स्ट का जो ऑप्शन है इसको हम क्या करते हैं, कहीं भी आप टाइप करने के लिए इसका यूज़ करेंगे। देखिए हमने एक ड्रैग किया, आराम से इसमें कुछ भी टाइप करेंगे, जो भी आपको टाइप करना टाइप करिए, उसको छोड़ दीजिए, बस इसका काम यही है, ठीक है। तो आगे आगे चलेंगे, आगे हम आपको बताएंगे कि आगे इसका कैसे यूज़ करते हैं। तो चलिए फिर से एक बार इंसर्ट चलेंगे, और हमने आपको टेक्स्ट बता ही दिया। अब आगे आते हैं header and footer. Header and footer तो भाई इसमें कैसे लगाते हैं, जैसे ही क्लिक करो देखो सब पेज वाइज पेज डिवाइड हो गया A to Z, और ऊपर देखिए लिख के आ रहा है कि हेडर का नाम टाइप करने के लिए आ रहा है। अब मैं यहाँ टाइप करता हूँ Meet Villagers, ठीक है। उसके बाद जैसे हम इंटर करते हैं यहाँ पे देखिए Meet Villagers में नीचे भी देखिए एक फुटर है, फुटर भी यहाँ पे टाइप कर सकते हैं, लेकिन हम जिस पेज में जाएंगे हर पेज में मुझे Meet Villagers दिखाएगा। देखिए इसमें टाइप करना नहीं पड़ा, आ गया, ठीक है। ऐसे ही हर पेज में आएगा तो फुटर भी आप यहाँ चाहे तो चेंज कर सकते हैं, ठीक है। फुटर आप यहाँ चाहे तो चेंज कर सकते हैं, फुटर में 1 टाइप करिए, 2 टाइप करिए, जो भी है। इसका भी देखिए ऊपर टूल है, आप पूरे टूल का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। टाइम लगाना हुआ, डेट लगाना हुआ, जो भी आपको करना हुआ आप कर सकते हैं।
सो एक बार हम फिर से चलेंगे तो देख सकते हैं कि वर्ड आर्ट आप जानते हैं, डिजिटल सिग्नेचर के बारे में भी बता दिया हमने। ऑब्जेक्ट के बारे में हम बताएंगे कि ऑब्जेक्ट जो भी है, कोई भी सॉफ्टवेयर, जैसे MS word में अगर हम कोई भी बनाते हैं, ओके करते हैं, तो यहाँ MS word में कुछ भी टाइप करेंगे तो वो क्या होगा, वो एक्सेल में आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ MS word में देखिए एक छोटा सा MS word आया हुआ, यहाँ पर टाइप कर रहे हो, टाइप करके जैसे अपने सीट पर क्लिक करेंगे तो वो क्या होगा, आ गया, ये देखिए। तो इस तरह आप कोई भी एप्लीकेशन, जितने भी सॉफ्टवेयर आप उसमें कुछ भी कर सकते हैं, चाहे पावर पॉइंट का यूज़ करिए, चाहे फोटोशॉप का यूज़ करिए, कुछ भी whatever you want to use, जो आप चाहते हो वो यूज़ करिए, वो ऑटोमेटिक इसमें आ जाएगा। ठीक है, जैसे हमने पावर पॉइंट के देखिए, पावर पॉइंट का कुछ इंटरफेस ऐसे दिखता है। ठीक है, तो आप कुछ भी लिखेंगे इंटर करेंगे तो आ जाएगा इस पर। तो चलिए आगे हम बताएंगे आपका सिंबल। सिंबल तो आप बिल्कुल ईजी जानते ही हैं, कोई भी सिंबल इंसर्ट करने के लिए इसका यूज़ करते हैं, क्लिक करिए, बस इंसर्ट करिए, वो आपका पूरा का पूरा पेज में आ जाएगा, बिल्कुल बिना भी किसी दिक्कत के। तो यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ एक बार इंसर्ट करके, ये देखिए ओके किया, मैं चाहता हूँ ये घड़ी आ जाए, घड़ी कहाँ है, ये है, ठीक है, ओके, घड़ी हमने यहाँ इंसर्ट किया, ओके। उसके बाद क्या करते हैं, छोटा साइज इसको बड़ा कर सकते हैं, होम पे जाएंगे, आपको साइज बड़ा करना बताई है, ये देखिए साइज बड़ा हो गया, हमको घड़ी दिखने लगी। ठीक है, तो वीडियो अच्छा लगा है तो भाई इस बार लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हाँ सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं जल्द ही पिवट टेबल और क्या कहते हैं चार्ट का एडवांस लेवल वीडियो डालूंगा आपको इसी चैनल पे। ठीक है, तो तब तक चैनल को वीडियो देखें, अच्छा लगे तो लाइक करें। Thanks for watching this video.